चंद रोज पहले हमीरपुर में माननीय मुख्यमंत्री जी का बयान पब्लिक मीटिंग में आपने भी सुना और हम लोगों ने भी सुना। वो हिमाचल प्रदेश की जनता को, यहाँ की देवतुल्य जनता को अनाप शनाप बयान देकर के गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं। अच्छा होता कि वो जो उनके फाइनेंस सेक्रेटरी हैं और हिमाचल प्रदेश के जो फाइनेंस को देखते हैं, उनसे अपना वो ठीक इनपुट लेने के बाद वो बयान देते। वो बार बार कह रहे हैं कि हिमाचल प्रदेश में उन्होंने अभी तक मात्र इकतालीस सौ करोड़ रुपए का कर्जा लिया है। माननीय मुख्यमंत्री जी, दिसंबर में आपने ओथ ली थी और अभी 11 महीने हुए। भारतीय जनता पार्टी का आप पे ये आरोप है कि इन 11 महीनों में आपने 10,800 करोड़ रुपए का कर्जा केंद्र सरकार से लिया है। अगर तथ्य की जानकारी ठीक नहीं है तो मैं आपको अपडेट करा देता हूं। 19 जनवरी 2023 को आपने 1500 करोड़ रुपए का कर्जा लिया, 16 फरवरी 2023 को आपने 2000 करोड़ का कर्जा लिया और सोलह तीन दो हज़ार तेईस को आपने फिर से 1500 करोड़ का कर्जा लिया, चौबीस तीन दो हज़ार तेईस को आपने 1700 करोड़ का कर्जा लिया, जो कुल सतासठ सौ करोड़ के आसपास बनता है। और उसके बाद आपने 1 जुलाई जून को 800 करोड़ का कर्जा लिया, अट्ठाईस छह को आपने 1000 करोड़ का कर्जा लिया, तीस आठ दो हज़ार तेईस को आपने 500 करोड़ का कर्जा लिया, बारह दस दो हज़ार तेईस को आपने 1000 करोड़ का कर्जा लिया और नौ ग्यारह दो हज़ार तेईस को आपने 800 करोड़ का कर्जा लिया। अगर आप 1 जनवरी से लेकर के आज 11 दिसंबर तक कैलकुलेट करें तो यह कुल 10,800 करोड़ का कर्जा बनता है। आप फिगर्स में हिमाचल की जनता को गुमराह कर रहे हैं, ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि हिमाचल की लिमिट छह सौ करोड़ रुपया वो फाइनेंशियल ईयर की है। जब आप इकतीस मार्च 2023 से इकतीस मार्च 2024 तक की बात करेंगे, वो फाइनेंशियल ईयर 2023-24 बनता है, जिसमें छियासठ सौ करोड़ की आपकी लिमिट है। उसके अगेंस्ट भी आपने इकतालीस सौ करोड़ रुपया तो मात्र सात महीने में ले लिया है, बाकी पांच महीने तो भी आपके इस फाइनेंशियल ईयर के भी बाकी हैं। दूसरा, जो आप ये कहते हैं कि केंद्र सरकार से आपको पैसे नहीं आए, मैं आपकी जानकारी में बताना चाहता हूं कि अभी तक आपको लगभग बयालीस सौ करोड़ रुपया केंद्र से आया है, जिसमें आपको डिजास्टर मैनेजमेंट में आठ सौ एट फिफ्टी नाइन सी आर और आपको माइग्रेशन में एटी फाइव सी आर, फ्लड्स और क्लाउड बर्स्ट में चार सौ सी आर, नेशनल हाईवेज और एनएच को बनाने के लिए लगभग आपको सताईस सौ सी आर एक आया और हजार सी आर एक आया है। आप हिमाचल की जनता को ये बात भी बताएँ कि जो ये भवन निर्माण पे जो हमने मांग की थी कि एक लाख रुपए से ये धनराशि बननी चाहिए, जो बढ़ाई, वो आपने अपने से नहीं बढ़ाई। ये पैसा केंद्र से पचासी करोड़ रुपए आपको आया, जिसके तहत आप गांव-गांव गली-गली में जाकर के इस झूठी शान को बता रहे हैं और लोगों को वो पैसे बांटते फिर रहे हैं। हकीकत यह है कि वो पैसे माननीय नरेंद्र मोदी जी ने दिल्ली से दिए, वो अमित शाह जी ने दिल्ली से दिए, और आप प्रदेश के सांसदों पर आरोप लगा रहे हैं कि उन्होंने दिल्ली से कुछ नहीं मांगा। अगर दिल्ली से उन्होंने नहीं मांगा, नहीं दिया उन्होंने, तो ये पचासी करोड़ रुपए जिससे आप यहाँ के जो भवन गिरे हैं उसके लिए जो गरीब लोगों को आप पैसे दे रहे हैं वो आप किस बजट के तहत दे रहे हैं? और अगर आप हम गलत बोल रहे हैं और आप सच्चे हैं तो एक बार आप इस सब फिगर्स के लिए एक बार एफिडेविट फाइल करके देखिएगा, तो दूध का दूध और पानी का पानी सामने नजर आ जाएगा। और आपसे विनती है कि आप प्रदेश के मुखिया हैं, आप हिमाचल की जनता को बिना मतलब के गुमराह मत कीजिएगा और ये बताने का प्रयास मत कीजिएगा कि ये सारा पैसा आप कहीं अपने घर से निकाल के लाए हैं। ये सारे पैसे केंद्र से आए हैं और केंद्र के पैसे को ही आप लोगों के बीच में बांट रहे हैं और डेवलपमेंट में जा रहे हैं। मेरा आपसे फिर से निवेदन है, आग्रह है कि आप तथ्यों को अपने फाइनेंशियल अधिकारियों से ठीक से समझ करके तब आप इस बात को पब्लिक में बयान दें। अन्यथा अगर आप बिल्कुल जो बात आप फिगर्स दे रहे हैं, केंद्र सरकार से आपको पैसा नहीं आया है, ये स्टेट की अपनी कोई इकोनॉमी है, तो ये भी क्लियर करें कि ये जो स्टेट का पैसा अगर आपके पास आया है, ये कौन-कौन से विभाग से आपने एक्स्ट्रा रेवेन्यू जनरेट करके इस पैसे को खर्च किया है।